हेलो फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि आप wifi और hostport दोनों एक साथ कैसे चालू कर सकते हैं और उनके फ़ायदे क्या है। हम उनके बहुत सारे फ़ायदे उठा सकते हैं। तो जैसे देखिए स्क्रीन में डी लिंक से कनेक्टेड है, यहाँ पर मैं hostport भी चालू कर दूंगा। तो hostport के थ्रू उसका नेट, डी लिंक का नेट शेयर कर सकता हूँ मैं। ये अपने आप पीसी में भी कर सकते हैं या फिर फ़ोन में भी कर सकते हैं। आप अपने दोस्त का hostport लेकर आप किसी दूसरे दोस्त को अपने फ़ोन के थ्रू शेयर कर सकते हैं। तो चलिए बिना रुके वीडियो शुरू करते हैं। तो आप देख रहे हैं मैंने पहले वाले फ़ोन में net share app download कर लिया जो प्ले स्टोर पर मिलता है, लेकिन आप मेरे लिंक से करेंगे तो आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। तो यहाँ पर देखिए मैं डी लिंक wifi से कनेक्टेड हूँ और बाकी कोई अनदर wifi नहीं है यहाँ पर। तो मैं यहाँ डी लिंक से कनेक्टेड हूँ और इसमें डी लिंक का पासवर्ड नहीं है। यहाँ पर मैंने डी लिंक का पासवर्ड नहीं डाला है, सिर्फ एक ही wifi आ रहा है। यहाँ पर देखिए एक ही wifi आ रहा है जो कि कनेक्टेड नहीं हूँ मैं उससे। यहाँ पर मैं चालू करूँगा net share app. इस ऐप को चालू करने के बाद आपको स्टार्ट wifi hostport पे टैप करना है, क्रिएटिंग ग्रुप होगा। तो पहले फ़ोन में wifi और hostport दोनों ही चालू हो गए हैं। अब हम सेकंड फ़ोन में देखते हुए hostport आता है कि नहीं। तो देखिए सेकंड फ़ोन में वो hostport आ गया है जिसका नाम ओप्पो एफ इलेवन प्रो है। देखिए पहले फ़ोन में ओप्पो एफ इलेवन प्रो रखा है मैंने नाव और नीचे पासवर्ड है, तो उस पासवर्ड को हम यहाँ पर एंटर करेंगे, फिर हो जाएगा कनेक्ट। तो चलिए वो पासवर्ड हम एंटर करते हैं। बिग लेटर का ख्याल रखिए, वो पासवर्ड बिग लेटर में ज़्यादातर देता ही है ऐप। तो यहाँ पर हम वो पासवर्ड एंटर करेंगे और सिंपल करेंगे कनेक्ट। देखिए यहाँ पर वो wifi कनेक्ट हो गया है, अपडेटिंग आईपी एड्रेस कनेक्टेड। अब हम चेक करेंगे इसका एड्रेस सही है कि नहीं। नीचे एड्रेस दिया हुआ है, तो यहाँ पर देखिए one ninety two point one sixty eight point forty nine point one, मतलब सही एड्रेस है, मतलब इसी wifi से wifi से hostport से कनेक्टेड है। तो चलिए अब हम ये hostport बंद करके देखते हैं इस फ़ोन से जाता है कि नहीं। तो यहाँ पर हमने ऑफ़ कर दिया है hostport. यहाँ पर सर्च मारते हैं। सर्च मारने के बाद wifi ऑन करके ऑफ़ करता हूँ। यहाँ पर देखिए सर्च मारने के बाद वो hostport चला गया। फिर से मैं यहाँ क्रिएट करूँगा hostport. फिर यहाँ पर दूसरे वाले फ़ोन में स्कैन करूँगा, देखता हुआ आता है कि नहीं। तो देखिए आ गया है। फिर से मैं वही पासवर्ड एंटर करूँगा और कनेक्ट हो जाएगा। इसके आप बहुत सारे फ़ायदे हैं, आप इसे पीसी में भी यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए गाइस, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लाइक और सब्सक्राइब करिए चैनल, ताकि आप मेरे चैनल पर बने रहें और आगे भी ऐसे ही हैकिंग के वीडियो देख सकें। आगे मैं आपको बहुत बेहतर से बेहतर टिप्स बताने वाला हूँ।